असलावलेकूम आई होप आप सारे लोग खेरेट सूंगे आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे एक्च्वल में ड्रॉप शिपिंग है क्या सो बेसिकली यहां पे अगर मैं आपको सिंपल से अलफाज के अंदर समझाओं तो यहां पे दो चीज़े होती एक होलसेलर होता है एक रिटेलर होता है अब होलसेलर कौन होता है लेट स्पोज एक हमर पस फैक्टरी है वो जो भी प्रॉडक्ट है वो बना रही है बल्क के अब जो फैक्टरी है या वो होलसेलर है वो लेट स्पोज एक प्रॉडक्ट दुकान वाले को देखे जाता है 10 रुपय का ठीक है और दुकान वाला उसको फाइनल कस्टमर को बेचता है 15 रुपय का तो दुकान वाले ने 5 रुपय प्रॉफिट बनाया ठीक है अगर आप इ नहां पर बैटेंड़ और आप का होगी कस्टमर को के मैं लैप्टाप बेच रहा हूं वो कहाए ठीक है मुझे लैपटाप दे दो आप वो पुचहएगा कितने के लैपटाप है आप का होगी अ लैट स्पोस हंडर डॉलर के लैपटाप है वो कहेगा ओके यह घंडर्ड ड तो इस तरह से आप 20 डॉलर प्रॉफिट कम आओगे मतलब आपने कोई स्टॉक नहीं उठाया कोई आपने इन्वेस्टमेंट नहीं की जादा यहां पर जो जो आपकी इन्वेस्टमेंट और एफर्स लगी वह सिर्फ मार्केटिंग पर लगी मजीद इसको डिटेल के इंदर स शुरू कर दी डिफ्रेंट ऑनलाइन मीडिया प्लैफ़ॉंस या सोशल मीडिया प्लैफ़ॉंस या कहीं पे भी आपने उसकी चुरू कर दी उसके उपर पिच्चेज लगा के कि मैं ये प्रॉडक्ट से लिकर कर रहा हूं अब जैसे ही आप इसकी इसको पर मोड कर रहे है इसको बना के यहां से कस्टमर आता आपके पास और आपका एक प्रॉडक्ट बाय करता है 80 डॉलर के अंदर ठीक है आप क्या करते हो इस कस्टमर की जो डिटेल्स हैं वो अपने स्प्लायर को भेज़ देते हो अब जो स्प्लायर है वो अक्चल में आपको प्रॉडक्ट 50 डॉ और यहां इस तरह से आप 30 डॉलर प्रॉफिट कमार लोगे तो इस तरह से यह बिजनिस मॉडल काम करता है और इसको मजीद आगे चलके देखेंगे नेक्स लेक्शर के अंदर के शॉपीफाय के उपर आगर आप ड्रॉप्शिपिंग करना चाह रहे हो तो किस तरह से देखेंगे आप ड्रॉप्शिपिंग और इसको मैं प्राक्टिकली करके दिखाऊंगा मिलते इंशाला नेक्स लेक्शर के इंदर तेल जिन कीप लर्मिंग कीप एक्स्प्लोरिंग अल्लाहाफेस